अब मैग्नीज के बाद हम बात करते हैं क्रोमाइट अयस्क पर। क्रोमियम का हम देखेंगे कि जो एकमात्र अयस्क है वो क्रोमाइट है और जैसे मैग्नीज का प्रयोग किया जाता है लौह इस्पात उद्योग में, ठीक उसी प्रकार क्रोमियम का भी जो प्रयोग है वो लौह इस्पात उद्योग में ही किया जाता है। और हम देखेंगे कि जब लौह अयस्क के साथ इसको मिश्रण, इसका मिश्रण किया जाता है तो इसके मिश्रण से एक उच्च ताप सहने वाला इस्पात जो है वो तैयार होता है। इसके अलावा हम देखेंगे इस्पात में जब क्रोमियम की थोड़ी मात्रा मिलाई जाती है लगभग तीन प्रतिशत की, तो रेती, रेती मतलब आरी जो लकड़ी काटने के लिए प्रयोग किया जाता है, जो औजार, ऐसे ही कुल्हाड़ी या हथौड़ा आदि बनाने के लिए इसका प्रयोग बनाने के लिए इस्पात का निर्माण किया जाता है। और इससे हम थोड़ी अधिक मात्रा में जब क्रोमाइट को मिलाते हैं इस्पात में लगभग 12 से 15 प्रतिशत तक, तो 12 से 15 प्रतिशत मिलाने पर इसमें उच्च ताप सहने वाला सहघर्षण और संक्षारण वाला सह इस्पात जो है वो बनता है, जिसका उपयोग हम रसोई घर के जो बर्तन हैं, चाहे हम बात कर ले चाकू की, जो आप फॉक यूज़ करते हैं वो, मशीन और इसके साथ ही बेरिंग आदि बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। बच्चों, जब क्रोमियम के साथ टंगस्टन, कोबाल्ट और माल्बिडेनम को मिलाया जाता है, इस धातु को मिलाया जाता है, तो इससे बहुत ही मजबूत इस्पात जो है वो तैयार होता है, जिसे स्टेलाइट कहा जाता है। और इससे बहुत अधिक वेग वाली जो मशीन होती है उसके कल पुर्जे बनाए जाते हैं। और इसके साथ ही क्रोमाइट का जो उपयोग है वो उच्च ताप वाली भट्टियों में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इसका जो उपयोग है वो रंग, चमड़ा और वस्त्र उद्योग में भी किया जाता है। यदि हम भारत में इसके भंडार देखें, भारत में क्रोमियम का कुल जो अनुमानित भंडार है वो 1 अप्रैल 2010 के अनुसार 20.3 करोड़ टन आंका गया है। और ओडिशा जो है वो भारत, ओडिशा में जो है वो भारत का सर्वाधिक क्रोमियम का भंडार है। और स्पेशली जो हम बात करें सुकिंदा घाटी, कटक और जाजपुर जिले, यहाँ पर इसके सर्वाधिक भंडार देखने को मिलते हैं। आइए अब हम अगली धातु टंगस्टन की बात करते हैं। बच्चों, टंगस्टन का सबसे प्रयोग तो मैं आपको बता दूं, आप अपने घरों में बल्ब और ट्यूबलाइट को तो देखते ही होंगे और आपको ये भी पता होगा कि वो जो बल्ब और ट्यूब है उसका फिलामेंट किससे बना हुआ होता है। इस बारे में तो आप सभी जानते होंगे, टंगस्टन का। तो हम बात करें कि आधुनिक जो धात्विक उद्योग है, इसमें मिश्रित इस्पात बनाने में टंगस्टन का जो है वो विशेष महत्व है। और इसके उपयोग से हम देखें कि जो इस्पात बनाया जाता है उसमें बहुत ही अधिक मजबूती आती है और कठोरता भी हम कह सकते हैं कि टंगस्टन के मिश्रण से इस्पात में बहुत अधिक मजबूती और कठोरता लाई जाती है। जो टंगस्टन मिश्रित स्टील होता है, मतलब इस्पात से जब स्टील का निर्माण किया जाता है तो वो उच्च श्रेणी का जो है काटने वाले उपकरण हम कह सकते हैं वो बनाए जाते हैं। और जो इतने मजबूत हम कहें कि जो पत्थर को छेदने वाली मशीन होती है, पत्थर में छेद करने वाली मशीनें या उपकरण, उसको भी बनाने में हम देखें कि लौह अयस्क में या इस्पात में टंगस्टन को मिश्रित करके ही उसका निर्माण किया जाता है। और इसके अलावा हम देखें जैसे विद्युत उपकरण, अभी हमने बात ही की कि आप अपने घर में बल्ब और ट्यूबलाइट देखते होंगे और उसमें उसका जो फिलामेंट है वो टंगस्टन का बना होता है। तो इसमें हम देखते हैं कि जो बल्ब ट्यूबलाइट के जो फिलामेंट हैं वो इसलिए उसके बनाए जाते हैं कि विद्युत को प्रकाश में बदलने की जो क्षमता होती है टंगस्टन की, उसमें टंगस्टन का और कोई दूसरा सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता। इतनी अधिक इसकी क्षमता होती है विद्युत को प्रकाश में बदलने की। और इसीलिए ही बल्ब और हम कह सकते हैं कि ट्यूबलाइट्स में जो उसके फिलामेंट हैं वो टंगस्टन के ही बनाए जाते हैं। भारत में टंगस्टन का जो उत्पादन है वो राजस्थान, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और कर्नाटक में पाया जाता है। बच्चों, टंगस्टन का उपयोग जो है वो विद्युत उपकरण में इसलिए किया जाता है, या अभी हमने जो बात की थी कि आपके घरों में जलने वाला बल्ब या ट्यूबलाइट जो है, अब उसमें इसलिए आ, उसके जो फिलामेंट है वो टंगस्टन के इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि टंगस्टन में जो विद्युत प्रवाह को सहने की क्षमता है और दूसरी चीज़ विद्युत को प्रकाश में बदलने की क्षमता, ये दोनों में ही टंगस्टन का कोई दूसरा सब्स्टिट्यूट जो है वो नहीं ढूंढा जा सकता या नहीं है। तो इसीलिए उसके जो फिलामेंट बनाए जाते हैं उसके लिए टंगस्टन का ही प्रयोग किया जाता है और उसके लिए उसका कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। अब हम बात करते हैं अगली धातु तांबे के विषय पर। तांबा आप देख पा रहे होंगे पिक्चर में। बच्चों, तांबे से तो आप आ, सभी जो हैं वो बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे क्योंकि आपके घरों में चाहे खाने वाले बर्तन हों या पूजा के जो बर्तन हैं या अपने अपने जो दादी नानी दादी हैं उनसे तांबे से जो बने सिक्के हैं उनके बारे में भी सुना होगा। तो इस धातु से तो हम बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं और हम ये भी जानते हैं कि जब हम तांबे में टीन को मिलाते हैं तो उससे कांस्य धातु, कांसे का निर्माण होता है और जब हम तांबे के साथ जिंक का मिश्रण कर देते हैं तो उससे पीतल का या पीतल धातु का निर्माण किया जाता है। तो चाहे तांबा हो, तांबे के साथ टीन को मिलाकर बनने वाले जो धातु है, कांसे की हम बात करें, कांसे की, या तांबे के साथ जिंक का मिश्रण करके जो हम धातु का निर्माण कर रहे हैं पीतल, इन सभी से आप बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे। और हमको ये भी पता है कि तांबे का जो उपयोग है वो अलग-अलग उपकरण की हम बात करें, सिक्कों की बात करें, या अभी हमने जो देखा कि बर्तन जो बनाए जाते हैं, इन सभी में ही तांबे का प्रयोग किया जाता है। और तांबे का प्रयोग आज से ही नहीं, बहुत प्राचीन काल से तांबे का जो प्रयोग है वो होता आया है। और हम ये देखें कि तांबे में जो है अभी वर्तमान में तो उसका महत्व और ज़्यादा बढ़ गया है, क्योंकि ये ताप और बिजली का सुचालक है। तो चाहे हमने बात की थी कि सिक्के की, बर्तन की या उपकरणों की, इसके साथ-साथ अब इसका जो प्रयोग है वो विद्युत उपकरणों में भी बहुत अधिक मात्रा में किया जाता है। इसी कारण हम देखेंगे कि जो चूंकि ये ताप और बिजली का, विद्युत का सुचालक होता है और साथ ही इसमें जो रासायनिक क्षरण होता है, ये रासायनिक क्षरण को रोकने वाला भी एक धातु है, या हम कहें कि रासायनिक क्षरण का अवरोधक है। और इसी क्वालिटी के कारण हम देखेंगे कि तांबे का जो आधे से अधिक प्रयोग है वो विद्युत उद्योग में किया जाता है। तांबा मिश्रित जो धातुओं का प्रयोग है वो हम बात कर लें टेलीफोन, रेडियो, रेल उपकरण, हवाई जहाज़ या पानी में चलने वाले जहाज़ या घर में उपयोग होने वाले जो रेफ्रिजरेटर हैं या घरेलू उपयोग की जो अन्य चीज़ें हैं, और इसके साथ ही साथ युद्ध में प्रयोग होने वाली जो सामग्री है, इन सभी में तांबे का प्रयोग या तांबे से मिश्रित धातु का प्रयोग जो है वो किया जाता है। देश के कई जो हिस्से हैं उसमें अभी भी तांबे की खोज की जा रही है। और यदि हम भारत में तांबे के कुल भंडार की बात करें तो तांबे, तांबा का जो कुल अनुमानित भंडार है वो 1 अप्रैल 2010 के अनुसार 155 करोड़ टन आका गया है। फिर भी हम बात करें कि भारत में जो उपयोग है, घरेलू डिमांड जो है, जो भारत की घरेलू डिमांड है, उस मांग के अनुरूप यहाँ तांबे का उत्पादन जो है वो नहीं हो पाता है। और भारत में तांबे का उत्पादन हम देखेंगे कि आ, मांग के अनुरूप कम होने के कारण, मांग की अधिकता होने के कारण इसका जो बहुत हिस्सा विदेशों से आयात करना पड़ता है, मंगाना पड़ता है। यदि हम पूरे भारत में देखें कि कहाँ-कहाँ पर इसकी अधिक मात्रा या इसके अधिक भंडार देखने को मिलते हैं, तो इसका जो जमाव है वो आपके झारखंड, मध्य प्रदेश और राजस्थान राज्यों में प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। और इसके साथ ही कई अन्य जो कई छोटे-छोटे निक्षेप या जमाव भी हमको मिलते हैं, जो आपके गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, उत्तर प्रदेश, इसके साथ ही साथ सिक्किम, मेघालय, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल और अन्य राज्यों में पाए जाते हैं। देश का जो लगभग 37% से भी अधिक भंडार जो है वो अकेले झारखंड राज्य में मिलता है। इसके साथ हम देखेंगे मध्य प्रदेश का जो बालाघाट जिला है, वहाँ पर मलाजखंड में तांबे की खान जो है वो विश्व प्रसिद्ध है। तो ये हो गई तांबे की बात। यदि हम तांबे के प्रमुख जमाओं की बात करेंगे तो अभी हमने देखा मध्य प्रदेश का जो बालाघाट जिला है वहाँ मलाजखंड में, झारखंड का सिंहभूम और हमारे राजस्थान का जो खेतड़ी है वो तांबे के भंडार के लिए, तांबे के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। अब हम बात करते हैं शीशे की। शीशे का जो उपयोग है, यदि हम वर्तमान समय की बात करें तो हम देखेंगे परिवहन है, संचार है और बिजली के उत्पादन में भी होता है। ये शीशा, शीशे की जो क्वालिटी है वो होती है कि ये एक भारी धातु है और इसके साथ ही साथ नरम और लचीला भी होता है। इसका सबसे अधिक उपयोग जो है वो विद्युत उद्योग में किया जाता है। किस रूप में? तो एक स्टोरेज बैटरी के रूप में और स्टोरेज बैटरी के साथ-साथ तार को बनाने के लिए भी शीशे का प्रयोग किया जाता है। और दूसरा इसका प्रमुख उपभोक्ता हम कह सकते हैं रसायन उद्योग जो है, ये इसके दूसरे प्रमुख उपभोक्ता हैं, जहां पर इसमें टेट्राएथिल मिलाकर शीशा का जो प्रयोग है वो रंग, प्लास्टिक और कीटनाशक बनाने के लिए किया जाता है। यदि हम भारत की बात करें तो वर्ष 2010 के अनुसार, 1 अप्रैल 2010 के अनुसार भारत में शीशे का कुल अनुमानित भंडार जो है वो लगभग 1 करोड़ टन आका गया है। अब हम अगली धातु बॉक्साइट के बारे में बात करते हैं। बच्चों, बॉक्साइट जो है वो आपको पता होगा कि एल्यूमिनियम धातु का एक प्रमुख इसका अयस्क जो है वो बॉक्साइट है और भारत में हमें बॉक्साइट के विशाल भंडार देखने को मिलते हैं। वर्ष 2010 के अनुसार इसका कुल अनुमानित भंडार जो है वो भारत में 348 करोड़ टन आका गया है।
लेकिन जितना भी भंडार जो, आ, देश का कुल आंका गया है उसमें हम देखेंगे कि सर्वाधिक भंडार जो है वो अकेले ओडिशा राज्य में देखने को मिलता है। मतलब, आ, देश के जितने भी, आ, जहाँ पर भी बॉक्साइट उपलब्ध हैं या जितने भी निक्षेप या जमाव मिलते हैं उसमें सर्वाधिक निक्षेप या भंडार जो है वो ओडिशा राज्य में सर्वाधिक है। इसके अलावा, आ, जो है ओडिशा के अलावा आंध्र प्रदेश में, आ, गुजरात, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र में भी जो हम देखेंगे कि बॉक्साइट के प्रमुख भंडार या प्रमुख जमाव जो हैं वो मिलते हैं। अब हम ओडिशा की बात करें तो हम देखेंगे कि ओडिशा के, आ, कालाहांडी, कोरापुट, संबलपुर, बलांगीर और क्योंझर जिला यहाँ पर प्रमुख जमाव मिलते हैं। इसके बाद हम आंध्र प्रदेश में आ जाएं तो आंध्र प्रदेश का, आ, विशाखापट्टनम जिला, मध्य प्रदेश की हम बात करें तो मध्य प्रदेश में, आ, शहडोल, मंडला और बालाघाट जिले, यहाँ पर प्रमुख निक्षेप जो है वो बॉक्साइट के मिलते हैं। और यदि हम अपने छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में हमें पता है कि छत्तीसगढ़ का सरगुजा, बलरामपुर, रामानुजगंज और कोरबा जिला जो है ये, आ, यहाँ पर हमें बॉक्साइट के प्रमुख भंडार या निक्षेप देखने को मिलते हैं। अब हम, अ, अगले खनिज की बात करते हैं, अभ्रक या माइका। अभ्रक जो है वो एक ऐसा खनिज है जो हमको प्लेटों या परतों के रूप में मिलता है। हम ये देखेंगे कि, अ, अभ्रक जो है इसे आसानी से परतों या, अ, चादरों के रूप में विभाजित किया जा सकता है। बच्चों, अ, आपने अपने घरों में या सामान्य रूप में अभ्रक को तो देखा ही होगा और आप अभ्रक को देखते हैं तो आप देखेंगे कि एक इतनी सी भी परत आपको या इतना छोटा टुकड़ा यदि आप अभ्रक का देख रहे हैं तो उस अभ्रक की हम कई परतें उसको निकाल सकते हैं। लड़कियां जो अपने, आ, आ, त्योहारों में, तीज त्योहारों में या, अम, फेस्टिवल के अलावा भी ऐसे जब हम घरों में अपनी आंगन, घर के आंगन में रंगोली डालते हैं तो उसमें अभ्रक का प्रयोग उस, अ, रंगोली में डालने के लिए हम प्रयोग करते हैं। तो अभ्रक से तो आप बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं और ये आपको पता है कि ये परतों के रूप में देखने को मिलता है। यदि, अ, हम इसकी, अ, परतों की बात करें तो हम देखेंगे कि इसकी परतें इतनी महीन होती हैं, इतनी पतली परत होती है कि, अ, इसकी जो 1000 परत की मोटाई होती है अभ्रक की, वो कुछ सेंटीमीटर या कुछ मिलीमीटर में ही समा सकती है। यदि हम, अ, कुछ मिलीमीटर या एक सेंटीमीटर की ऊंचाई लें तो इतनी ऊंचाई में अभ्रक की लगभग 1000 परतें जो हैं वो शामिल होती हैं। इतनी महीन होती हैं अभ्रक की परतें।
अब इसके अलावा हम देखेंगे कि अभ्रक एक तो पारदर्शी तो आपने देखा ही होगा, और अब मैंने जैसे भी बात की कि रंगोली में डालने के लिए जो आप अभ्रक प्रयोग करते हैं तो उसमें भी आपने देखा होगा कि पारदर्शी ट्रांसपेरेंट होने के अलावा इसका रंग जो है वो काला, नीला, लाल, हरा इस टाइप के रंगों में भी जो है वो अभ्रक देखने को मिलता है। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका जो उपयोग है और प्रमुख उपयोग वो विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योग में आ, हम कह सकते हैं कि अभ्रक का उपयोग जो है वो एक अनिवार्य कारक के रूप में किया जाता है। अब हम निक्षेप की बात करते हैं, भारत में निक्षेप या जमाव। तो भारत में अभ्रक अभ्रक का जो निक्षेप है वो छोटा नागपुर पठार के जो पूरे उत्तरी पठारी किनारे हैं वहाँ पर प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। और उसमें भी यदि हम बात करें बिहार की, तो बिहार का जो बिहार और झारखंड में हम देखेंगे कि कोडरमा, गया और हजारीबाग पेटी, एक बेल्ट ये एक पेटी के रूप में यहाँ पर अभ्रक के जमाव जो है वो मिल रहे हैं। इसके बाद ही राजस्थान का जो प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है वो अजमेर के आसपास मिलता है। और आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश में नेल्लोर जिला जो है ये अभ्रक अभ्रक की प्रमुख पेटी है। तो हमने देखा अभ्रक या माइका। अब इसके हम आ, इसके बाद हम बात करते हैं चूना पत्थर या लाइमस्टोन पर। तो चूना पत्थर जो है वो कैल्शियम कार्बोनेट या मैग्नीशियम कार्बोनेट या आ, हम कह सकते हैं कार्बोनेट से जो बनी चट्टानें होती हैं वहाँ पर ही लाइमस्टोन या चूना पत्थर की उपस्थिति मिलती है। ये चूना पत्थर जो है वो मैक्सिमम यदि हम बात कर रहे हैं कि कैल्शियम कार्बोनेट या मैग्नीशियम कार्बोनेट, तो ये अधिकतर जो है वो अवसादी चट्टानों में ही इसकी उपस्थिति जो है वो देखने को मिलती है। अब ये कहाँ पर प्रयोग किया जाता है, तो हमने बात ही की थी कि लौह इस्पात उद्योग का भी ये एक प्रमुख कच्चा माल है और साथ ही साथ हम देखेंगे सीमेंट उद्योग के लिए भी ये प्रमुख कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है। लोहे को तो हमने देखा था कि गलाने के लिए भट्टियों में अनिवार्य रूप से चूने पत्थर का प्रयोग किया जाता है। अब जो चूना पत्थर है उसकी उपस्थिति जो भारत में मिलती है उसमें भी राज्यों का अंश या राज्यों की जो सहभागिता है वो कितनी है, तो ये हम देखें तो पहला हम देखते हैं राजस्थान। राजस्थान में 20 प्रतिशत जो है उत्पादन किया जाता है चूने पत्थर का। इसके बाद मध्य प्रदेश 13 प्रतिशत, आंध्र प्रदेश भी लगभग 13 प्रतिशत ही उत्पादित करता है।
इसके बाद छत्तीसगढ़ 11 प्रतिशत, कर्नाटक 9 प्रतिशत, तेलंगाना 8 प्रतिशत और गुजरात 7 प्रतिशत और इसके साथ तमिलनाडु जो है वो 6 प्रतिशत और बाकी शेष भाग में जो है वो अन्य राज्यों की सहभागिता होती है। ये इस ग्राफ से आपको बहुत अच्छी तरह से स्पष्ट हो रहा होगा। तो बच्चों, हमने बात की इतने जो भी जो खनिज संसाधन के विषय पर बात की, तो इसमें हमने देखा कुछ लौह खनिज थे, कुछ अलौह खनिज या धात्विक और अधात्विक खनिजों के विषय में बात की। अब हम बात करते हैं ऊर्जा खनिज। हमने देखा था कि खनिज का जो तीसरा प्रकार है वो ऊर्जा खनिज है। ऊर्जा जिससे हम मतलब ऐसे खनिज जिससे हम ऊर्जा प्राप्त करते हैं उसे हम ऊर्जा खनिज कहते हैं। और इसमें हमने देखा था कि कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम, थोरियम, ये अलग-अलग जो हैं ये आपके ऊर्जा खनिज के प्रकार हैं। तो ऊर्जा संसाधन की जब हम बात करते हैं तो हम देखेंगे कि ऊर्जा है ना, आपके शरीर को भी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और इसके अलावा जब आप घरों में खाना बनाते हैं, खाना बनाने के लिए, उद्योग में हम बात करें तो उद्योग में मशीनों को चलाने के लिए हम या इसके साथ ही उद्योगों में मशीन को चलाने के लिए, प्रकाश के लिए, रोशनी के लिए और आपके घरों को भी रोशन करने के लिए या वहाँ भी प्रकाश और रोशनी के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती ही है। ऊर्जा का जो उत, आ, हम देखें कि उत्पादन है वो ईंधन खनिज जैसे प्रमुख रूप से जो हम बात करें आ, कोयला है, पेट्रोलियम या प्राकृतिक गैस और इसके अलावा यूरेनियम और विद्युत से भी किया जाता है। मतलब जो भी हम ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं, जिसके माध्यम से हम कर रहे हैं, चाहे हम प्रकाश की बात करें या हम ईंधन के रूप में बात करें, इन सभी के लिए इसके अलग-अलग जो है वो साधन हैं। तो इस आधार पर हम देखेंगे कि ऊर्जा संसाधन जो है इसके प्रमुख रूप से दो प्रकार होते हैं। पहला पर, पहला जो है वो परंपरागत ऊर्जा स्रोत और दूसरा है गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन या ऊर्जा के स्रोत। यदि हम परंपरागत साधन की बात करें तो उसमें हम देखेंगे कि लकड़ी, लकड़ी से तो आप बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे। अभी हमने थोड़ी देर पहले ही बात की थी कि घरों में जो चूल्हा जलाया जाता है उसके लिए कोयला या हम जो बात करते हैं लकड़ी का जो प्रयोग किया जाता है, इसके साथ ही साथ उपले मतलब कंडे जो होते हैं उनका प्रयोग किया जाता है। तो ये सब जो है वो आपके परंपरागत साधन हैं, जो लकड़ी, उपले, कोयला, पेट्रोलियम या प्राकृतिक गैस, ये सभी ऊर्जा के परंपरागत मतलब प्रायः अधिकतर जो है हम इन्हीं संसाधनों का प्रयोग जो है वो ऊर्जा प्राप्त करने के लिए करते हैं।
इसके बाद हम देखें गैर परंपरागत स्रोत, तो जो बहुत कम मात्रा में या बहुत इजीली हमें उपलब्ध नहीं होते हैं उन्हें हम गैर परंपरागत ऊर्जा के साधन या ऊर्जा के स्रोत कहते हैं। अब इसमें कौन कौन से हैं? तो ऊर्जा के जो गैर परंपरागत स्रोत हैं इसकी यदि हम बात करें तो इसमें सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, बायोगैस और परमाणु ऊर्जा, ये सभी जो हैं वो आपके गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कहलाते हैं। अब हम परंपरागत ऊर्जा के साधन या ऊर्जा के स्रोत में बात करें तो सबसे पहला नाम आता है आपका कोयले का। कोयला जो है वो ऊर्जा का एक प्रमुख संसाधन है और यदि हम बात करें कि प्रारंभिक समय में कोयले का जो उपयोग है वो ईंधन के रूप में किया जाता था, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया तो लगभग 18वीं सदी के आसपास हम देखें कि कोयला जो है वो औद्योगिकरण का एक प्रमुख आधार बन गया। मतलब इसका औद्योगिक जो उपयोग है उद्योगों में ऊर्जा के लिए इसका प्रयोग जो है वो बढ़ गया। फिर चाहे हम बात करें कि लौह अयस्क को गलाने के लिए या लौह इस्पात उद्योग में, इसके बाद हम देखेंगे फिर जैसे जैसे समय आगे बढ़ता गया तो हम देखें कि भाप से चलने वाले इंजन का आविष्कार हुआ। फिर उसके बाद उसमें रेलगाड़ी को खींचने के लिए कोयले का प्रयोग किया गया। फिर चाहे जहाज़ चलाने के लिए हो या कारखानों में जो चलने वाली मशीन है, जो उपकरण है, उनको चलाने के लिए भी कोयले का प्रयोग जो है वो लगातार बढ़ता गया। यदि हम भारत में देखें तो ये भारत में बहुत अधिक मात्रा में इसके भंडार जो हैं वो पाए जाते हैं और हम ये कह सकते हैं कि भारत में पाया जाने वाला सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला ये जीवाश्म ईंधन है। इसके बाद जो देश की पूरी ऊर्जा की आवश्यकता है उसका एक महत्वपूर्ण भाग जो है ये हम कोयले से ही प्राप्त करते हैं हमारे देश में।